राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है दखल। राधिका बहू, सुन रही हो ना या बहरी हो गई हो? मैंने क्या बोला बताना जरा। जी मम्मी जी, आप कह रही थी कल गांव से चाचा चाची आ रहे हैं इलाज करवाने। कान की तो चलो पक्की है तू, और सुन, पथरी का ऑपरेशन है चाचा जी का, शायद कुछ दिन रुके, इसीलिए बैठक से सोफा किनारे करके उनके सोने की व्यवस्था कर देना। जी मम्मी जी, सुरेखा जी बोली। और हाँ, जानती तो होगी ही, पथरी में खान पान बहुत परहेज होता है। तेरी भाभी को भी तो ये बीमारी थी, पिछले साल ही तो ऑपरेशन हुआ था उसका, जब तू बहाना करके चली गई थी, पंद्रह दिन रुक कर आई थी। चाचा चाची जी सवेरे चार बजे ही उठ जाते हैं, चाय पीते हैं, तो तू भी उनसे पहले उठ जाया करना, इसी बहाने तू भी जल्दी उठ जाया करेगी, नहीं तो छह बजे से पहले उठने का नाम नहीं लेती। सवेरे ही झाड़ू पोछा कर दिया करना, नहीं तो चाची जी बड़ी पंचायतीन है, पूरे गांव में गा देगी कि बिल्कुल लक्षण नहीं है सुरेखा जीजी की बहुरिया की, समझी? जैसी खुद तो सुरेखा जी पूरे मोहल्ले में राधिका की तारीफें करती आई हैं। अगले ही दिन चाचा चाची जी निर्धारित समय पर आ गए। रवि उन्हें स्टेशन लेने गया। राधिका बोली, नमस्ते चाची जी। नमस्ते बहुरिया। सुन, तेरे चाचा जी वहाँ खड़े हैं, उनके बस पैर छूना, नमस्ते मत बोल देना। हमारे घर में बहू बात नहीं करती ससुर के आगे, और घूंघट थोड़ा और नीचे कर ले, मुंह ना दिख जाए, बड़े गरम मिजाज के हैं। राधिका बोली, जी चाची जी, आप लोग बैठिए, मैं चाय बनाकर लाती हूँ। चाची जी बोली, सुन, मैं थोड़ा ज़्यादा चीनी और पत्ती की चाय पीती हूँ और ये कम, इसीलिए अलग अलग बनाना। सुरेखा जी बोली, अरबी के पकौड़े भी बनाला चाय के साथ, तेरे चाचा जी को बहुत पसंद है। क्यों सरला, याद है जब अम्मा बनाती थी? हाँ जीजी, कह तो सही रही हो आप। राधिका बोली, मम्मी जी, पथरी में अरबी के पकौड़े सही रहेंगे क्या? तो सुरेखा जी बोली, तू बहुत जानती है पथरी के बारे में, जा अपना काम कर। बेचारी राधिका चक्कर घिरने की तरह घूम जाती चाचा चाची की खातिरदारी में। सुबह साढ़े तीन बजे उठती, अपनी दो साल की बिटिया को दूध पिलाकर निवृत्त होकर इतने बड़े घर का झाड़ू पोछा करके नहा धो करके रसोई घर में प्रवेश करती।
बेटे के स्कूल का अलग लंच, पति देव के ऑफिस का अलग खाना, चाचा चाची का अलग। सुबह का काम निपटाते हुए बेचारी को तीन बज जाते। एक मिनट भी दिन में कमर सीधी करने को नहीं मौका मिलता था। फिर चार बजे से नाश्ता पानी शुरू हो जाता। रात में पति देव कुछ देर पत्नी के साथ प्यार भले पल बिताना चाहते, वो भी कह देते, कैसी हो गई हो तुम, हाथ देखो अपना, कैसे पत्थर जैसे हो गए हैं, और ये शरीर का क्या हाल बना लिया है तुमने, ना ही तुम्हारे चेहरे पर हंसी होती है कभी, तुम में वो बात ही नहीं रही अब। पति देव भी मुंह पलटकर सो जाते, उनसे भी अपने दुख को जाहिर नहीं कर पाती बेचारी। सुरेखा जी पूरे दिन अपनी देवरानी से राधिका की बुराई करती रहती। हम तो गांव में कितना काम करते थे, कच्चा घर था, चक्की पर हाथों से अनाज पीसते, सिलवट्टे पे चटनी पीसते, बाबूजी के लिए कुएं से पानी भरकर लाते, निवृत्त होने भी खेतों पर जाते, चूल्हे पर रोटी बनाते, कितनी मेहनत करते थे, पांच छह बच्चे होते थे। ये आजकल की बहुएं क्या जाने, एक बच्चे में ही जान निकल जाती है इनकी। क्यों सही कहा ना सरला? सुरेखा जी राधिका को सुनाते हुए कहती। सरला जी हामी भरती, दो चार बातें और जोड़ देती। राधिका बेचारी उफ तक ना करती, क्योंकि बड़ों की बात मानना, उनको जवाब देना उसके संस्कार में नहीं था। एक दिन बेचारी महिलाओं के वो चार दिन जब वो महीने के सबसे कठिन दौर से गुजरती है, उन दिनों का सामना कर रही थी। उसकी कमर में असहनीय दर्द हो रहा था। वो अपने कमरे में दीवार के सहारे आते हुए बिस्तर पर लेट गई। शाम के पाँच बज गए। जब चाय हाजिर नहीं हुई तो सुरेखा जी और सरला जी उसके कमरे में आ धमकी। सुरेखा जी ने चिल्लाना शुरू कर दिया, कोई शर्म हया है या बेच आई, यहाँ आराम फरमा रही है महारानी। हम इतनी देर से चाय की राह देख रहे हैं। राधिका शक पकाते हुए उठी, घूंघट सर पर डालते हुए बोली, वो मम्मी जी, मेरी कमर में बहुत दर्द है, इसीलिए सारा काम निपटाकर थोड़ी देर लेट गई, कब आंख लग गई पता ही नहीं चला, माफ कीजिएगा, अभी चाय बनाकर लाती हूँ। तो सुरेखा जी बोली, तूने मेरी नाक कटवा दी, अब तू अपना सामान समेट और अपने मायके जाकर आराम कर, तू कामचोर तो हमेशा से रही है।
मेरे ही कर्म फूटे जो अपने इकलौते बिटवा के लिए तुझ जैसी फूहड़ को ब्याह के लाई। ऐसे ऐसे ऊंचे घराने के रिश्ते लगे थे मेरे सलोने से रवि के लिए। राधिका आंसू रोकते हुए पहली बार बोली, बस बहुत हुआ मम्मी जी, अब और नहीं। आपको मम्मी जी कहती हूँ, इसका ये मतलब नहीं कि आपकी कोई भी गलत बात बर्दाश्त करूँगी। मेरा भी आत्मसम्मान है, आपके घर की बहू हूँ, नौकरानी नहीं। मेरे सिर्फ बहू के ही फर्ज नहीं है, पत्नी और माँ भी हूँ मैं। क्या एक दिन अगर आप या चाची जी चाय बनाकर ले लेती तो कोई पहाड़ टूट जाता क्या? मुझसे पहले भी इस घर में खाना बनता होगा। मैं बीमार हूँ, मैंने खाना खाया या मेरे बारे में कभी पूछा आपने? दीदी के घर तो नौकर चाकर है, फिर भी आप दिन में चार बार फोन करके हाल चाल लेती है। कितना तरस खाती है उन पर आप। कभी पूरे महीने एक बार भी मेरे बारे में पूछती है, तभी कहते हैं मम्मी जी सास कभी माँ नहीं बन सकती और ससुराल में तुम अपना दिल भी निकाल के रख दो फिर भी बुराई ही मिलेगी। मैं कहीं नहीं जाऊंगी, ये मेरे पति का घर है, अब यहाँ से अर्थी ही उठेगी मेरी, समझी आप? कान खोलकर सुन लीजिए, कल से किसी काम में दखल मत दीजिएगा, मैं अपने मन मुताबिक काम करूंगी। राधिका एक आत्मविश्वास से भरी हुई मुस्कान के साथ अपने कमरे से बाहर आ गई। सुरेखा जी और सरला जी कभी एक दूसरे को देखते तो कभी राधिका को बड़ी बड़ी आंखों से देखती रह गई। सरला जी बोली, जी जी अब हम तो गांव जा रहे हैं, वैसे भी इनका ऑपरेशन हो गया है, अब करना भी क्या है रुककर। अगले दिन से राधिका सुबह से ही सज धज के तैयार हो जाती और गाना गुनगुनाते हुए घर के काम अपने मन मुताबिक करती। मजाल है सुरेखा जी चू शब्द भी कह जाए और पति देव को भी पत्नी श्री का बदला हुआ सांवरा हुआ रूप आकर्षित किए बिना नहीं रहता। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।